TEJASWI YADAV जी, Chhapra में हुए इस घटना का जवाब कौन देगा? मैं नहीं बोलूंगा कि जो लड़का मरा है वो राजपूत जाति का था। मैं नहीं बोलूंगा कि जो लोग उस लड़का को मारे हैं वो यादव जाति से थे, क्योंकि इससे जातीय संघर्ष बढ़ेगा। बिहार ने जो चिराग खोया है वो क्यों खोया है? जिस माँ बाप ने अपने बेटा खोया है वो क्यों खोया है? जिस समाज ने अपना होनहार खोया है वो क्यों खोया है? जो अमितेश, आलोक और राहुल तीनों को मुर्गी फार्म में पीट पीट करके मारे हैं, इसका जिम्मेदार कौन है? अमितेश सिंह जिनकी मौत हो गई है उसका भरपाई कौन करेगा? कि बिहार में जंगल राज क्यों आ गया है? कि युवा की सरकार आ गई है, नीतीश तेजस्वी की सरकार आ गई है। ये सरकार ठीक से छह महीना पूरा नहीं कर पाया है, लेकिन दो जातीय संघर्ष बिहार में हो चुका है। एक जातीय संघर्ष जो कटिहार में हुआ था ठीक एक महीना पहले, और आज अभी बिहार में दूसरा जातीय संघर्ष हो रहा है। और ये मैं कदापि नहीं चाहता हूं कि बिहार में वही जातीय संघर्ष बढ़े जो नब्बे के दशक में था, जब लोग इस भयभीत में जीते थे कि कल का सूर्योदय देखेंगे कि नहीं देखेंगे। बिहार में जंगल राज टू आ गया है। जंगल राज तो मैंने नहीं देखा है, लेकिन जंगल राज टू का जो असर है वो पूरे बिहार पर दिख रहा है। अब बताइए TEJASWI YADAV जी, इसे जंगल राज नहीं कहे तो क्या इसे राम राज्य कहे या कृष्ण राज्य कहे, कौन सा राज्य कहे? आप अपने हिसाब से दे दीजिए। कल से वही विशेषण हम यूज करेंगे आपकी राज्य की और आपकी सरकार की। TEJASWI YADAV सवाल आपसे नहीं करे तो किससे करे? नीतीश कुमार ने तो खुद को सरेंडर कर दिया है, तो क्या TEJASWI YADAV बिहार को ऐसे ही आगे बढ़ाएंगे? मैं आपसे प्रश्न पूछना चाहता हूं TEJASWI YADAV जी, क्या बिहार को लीड TEJASWI YADAV ऐसे ही करेंगे? क्या TEJASWI YADAV के बिहार में ऐसा ही जातीय संघर्ष होता रहेगा? जवाब दीजिए TEJASWI YADAV जी। पटना में शंटी दीक्षित को मार दिया गया, उसको मौत के घाट उतार दिया गया। अपराधी का अपराधी सर चढ़कर बोल रहे हैं पटना में, लेकिन इस पर कोई जवाब नहीं। TEJASWI YADAV जी, Chhapra में हुए इस घटना का जवाब कौन देगा? मैं नहीं बोलूंगा कि जो लड़का मरा है वो राजपूत जाति का था। मैं नहीं बोलूंगा कि जो लोग उस लड़का को मारे हैं वो यादव जाति से थे, क्योंकि इससे जातीय संघर्ष बढ़ेगा। लेकिन TEJASWI YADAV जी, इस बात का जवाब कौन देगा कि बिहार ने जो चिराग खोया है वो क्यों खोया है? जिस माँ बाप ने अपने बेटा खोया है वो क्यों खोया है? जिस समाज ने अपना होनहार खोया है वो क्यों खोया है? आज जो समाज जो आज के ऊपर में दीन होकर के देख रहा है वो ऐसा क्यों देख रहा है? अब बताइए, सारण जिला में मुबारकपुर गांव में दो फरवरी को जो हुआ उसका जिम्मेदार कौन है? विजय यादव जो मुखिया के पति हैं, जो अमितेश, आलोक और राहुल तीनों को मुर्गी फार्म में पीट पीट करके मारे हैं, इसका जिम्मेदार कौन है? अब बताइए, अमितेश सिंह जिनकी मौत हो गई है उसका भरपाई कौन करेगा?
पूर्व मंत्री नीरज कुमार सिंह ने कहा कि बिहार में जंगल राज आ गया है। अब मुझे यह सुनकर काफी बुरा लगा कि बिहार में जंगल राज क्यों आ गया है, क्योंकि कुछ दिन पहले जब TEJASWI YADAV सरकार में नहीं आए थे तो युवाओं के चहेते बन रहे थे।
अगर आप भी लाखों रुपया कमाना चाहते हैं तो अपने घर पर ये मशीन लगाइए और आराम से कमाइए। Paper plate machine, slipper making machine, scrubber packing machine, अगरबत्ती मेकिंग मशीन एवं लघु उद्योग से संबंधित सभी प्रकार के मशीन लगाकर रोजाना 2000 से लेकर 20000 तक कमा सकते हैं। और हाँ, ईएमआई का सुविधा भी उपलब्ध है। ज्यादा जानकारी के लिए इस नंबर पर कॉल करें या पूरा वीडियो देखने के लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
जब उनकी सरकार आई तो कई लोग कह रहे थे कि युवा की सरकार आ गई है, नीतीश तेजस्वी की सरकार आ गई है। ये सरकार ठीक से छह महीना पूरा नहीं कर पाया है, लेकिन दो जातीय संघर्ष बिहार में हो चुका है। एक जातीय संघर्ष जो कटिहार में हुआ था ठीक एक महीना पहले, और आज अभी बिहार में दूसरा जातीय संघर्ष हो रहा है। क्या इसके जिम्मेदार कौन है? क्या यही वो रास्ता है जिससे अपना युवा उप मुख्यमंत्री आगे का रास्ता देख रहा है? TEJASWI YADAV, मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, और सवाल यही है, जिस मां बाप ने अपने बेटा खोया है उसका बेटा वापस कौन करेगा? बिहार सरकार ने तो एसआईटी गठन कर दिया है, लेकिन बताइए घटना के चार घंटा बाद पुलिस क्यों पहुंची वहां पर? क्यों नहीं पुलिस पहले से ही एक्शन लेने को तैयार थी? क्यों नहीं पुलिस पहले से एक्शन ली? और इस घटना को मॉब लिंचिंग बताया जा रहा है। अब बताइए क्या ये घटना मॉब लिंचिंग है? क्योंकि मृतक के माता-पिता के हिसाब से कुछ लोग जो मुखिया के पति के लोग थे, जो उनके समर्थक थे, वो उनके मोहल्ला आते हैं, तीनों लड़का अमितेश, आलोक और राहुल को उठाते हैं, मुर्गा फॉर्म ले जाते हैं और मुर्गा फॉर्म में उनको पीट पीट करके मारते हैं, जिस मारने के क्रम में अमितेश सिंह की मौत हो जाती है। अब बताइए अमितेश सिंह जिनकी मौत हुई है, इसका जिम्मेदार कौन है? मैं नाम नहीं लूंगा किसी भी जाति का, क्योंकि जातीय संघर्ष बढ़ेगा, और यह मैं कदापि नहीं चाहता हूं कि बिहार में वही जातीय संघर्ष बढ़े जो नब्बे के दशक में था, जब लोग इस भयभीत में जीते थे कि कल का सूर्योदय देखेंगे कि नहीं देखेंगे, जब यो, जब लोग हमेशा यही सोचते थे कि कल का दिन अंतिम दिन ना हो जाए हमारे जीवन का। मैं वो दिन और वो दौर नहीं देखना चाहता हूं। मैं जब वो दौर की बात सुनता हूं तो मुझे लगता है कि आखिरकार कैसा बिहार था, और आज वही हो रहा है। आपकी सरकार ठीक से छह महीना नहीं हुआ है, अगस्त में आपकी सरकार आई है, और आज देखिए बिहार कई ऐसे जातीय संघर्ष को देख चुका है। बीजेपी के कई नेता कह रहे हैं कि बिहार में जंगल राज टू आ गया है। जंगल राज तो मैंने नहीं देखा है, लेकिन जंगल राज टू का जो असर है वो पूरे बिहार पर दिख रहा है। अब बताइए TEJASWI YADAV जी, इसे जंगल राज नहीं कहे तो क्या इसे राम राज्य कहे?
या कृष्ण राज्य कहें, कौन सा राज्य कहें, आप अपने हिसाब से दे दीजिए। कल से वही विशेषण हम यूज करेंगे आपकी राज्य की और आपकी सरकार की, जो कौन सा राज्य हम यूज करें इसका नाम पर और कौन सा नाम इसे दें, कौन सा चीज अच्छा लगेगा, कौन सा विशेषण इस राज्य और इस सरकार को अच्छा लगेगा, वही हम बोलेंगे। कल से हम इस राज्य को राम राज्य बोलेंगे, कृष्ण राज्य बोलेंगे, या तेजस्वी राज्य बोलेंगे, या जंगल राज बोलेंगे। आप ही हमको डिसाइड करके बताइएगा। TEJASWI YADAV सवाल आपसे नहीं करे तो किससे करे? नीतीश कुमार ने तो खुद को सरेंडर कर दिया है। चुनावी सभा में उन्होंने यहां तक कहा था कि अब आगे मुख्यमंत्री नहीं बनना है। उसके बाद कई ऐसे मंच और कई ऐसे सभाओं में उन्होंने कहा कि अब बिहार को लीड TEJASWI YADAV करेंगे, अब इसी को आगे बढ़ाना है। तो क्या TEJASWI YADAV बिहार को ऐसे ही आगे बढ़ाएंगे? मैं आपसे प्रश्न पूछना चाहता हूं TEJASWI YADAV जी, क्या बिहार को लीड TEJASWI YADAV ऐसे ही करेंगे? क्या TEJASWI YADAV के बिहार में ऐसा ही जातीय संघर्ष होता रहेगा? जवाब दीजिए TEJASWI YADAV जी, क्योंकि जब से आपकी सरकार आई है तब से बिहार में दो से ज्यादा जातीय संघर्ष हो चुकी है। पटना में दिन दहाड़े सेंटी दीक्षित, आपने नाम जरूर सुना होगा, बयान तो नहीं दिए, लेकिन दिन दहाड़े पटना में सेंटी दीक्षित को मार दिया गया, उसको मौत के घाट उतार दिया गया। अपराधी का अपराधी सर चढ़कर बोल रहे हैं पटना में, लेकिन इस पर कोई जवाब नहीं, कोई रिपोर्ट नहीं। अपराधी बेखौफ घूम रहे हैं, सरकार का नजर, सरकार का ध्यान इस पर कहीं नहीं है। आज बिहार में जातीय संघर्ष बढ़ गया है। मेन स्ट्रीम मीडिया से लेकर के कई ऐसे मीडिया चैनल बिहार को उस रूप में दिखा रहे हैं जो बिहार नब्बे के दशक में था। बिहार की छवि को बदनाम किया जा रहा है। बदनाम क्यों किया जा रहा है? क्योंकि बिहार में फिर से जातीय संघर्ष शुरू हो चुकी है। बिहार में नीतीश और तेजस्वी की सरकार आई है। कई लोग इसे जंगल राज टू कह रहे हैं। अब बताइए, क्या बिहारी को यह अच्छा लगेगा? कोई भी बिहारी उससे आप पूछ लीजिए, जंगल राज टू जब कहेगा कि बिहार में जंगल राज टू आ गया, क्या उस बिहारी को अच्छा लगेगा? क्या कोई भी बिहारी चैन से सो पाएगा जब कहीं भी अगल बगल में इस तरह की घटना देखेगा कि दिन दहाड़े आता है, उसके मोहल्ले से कुछ लड़के को उठा के लेके चला जाता है, उसके मुर्गी फार्म में मार मार करके उसको मार दिया जाता है। कोई बिहारी चैन से सो पाएगा? अब आप बताइए, बिहार में जो भी कुछ हो रहा है TEJASWI YADAV जी ठीक नहीं हो रहा है। और मैं कह रहा हूं कि अपराधियों पर बेलगाम लगाइए। जो भी जितने भी गुंडे मवाली अब बिहार में अभी खुले तौर पर चल रहे हैं, जो नंगा नाच कर रहे हैं, जो बिहारी का छवि बदनाम कर रहे हैं, उस पर नकल कसिए। और शायद मुझे उम्मीद है, और यही उम्मीद था मुझे कि TEJASWI YADAV जब सरकार में आएंगे, जब युवाओं का कुछ नेता बिहार में, अ, नेतृत्व करेंगे, जब बिहार का नेतृत्व कुछ युवाओं के हाथ में आएंगे तो शायद कुछ अच्छा होगा, स्वर्णिम बिहार बनेगा। लेकिन मुझे यह उम्मीद नहीं था कि TEJASWI YADAV जब आएंगे तो बिहार में जातीय संघर्ष बढ़ जाएगा।
मुझे ऐसा लग रहा था कि TEJASWI YADAV जो शब्द जाल युवाओं के मन में डाल रहे हैं कि युवाओं का मुख्यमंत्री होगा तो युवाओं की बात सुनी जाएगी, बिहारियों के लिए कुछ किया जाएगा, शायद वही होगा, लेकिन उसके उल्टे हो रहे हैं, उससे काफी परे हो रहे हैं। मुझे एक उम्मीद ही नहीं था कि जब TEJASWI YADAV उप मुख्यमंत्री बनेंगे और उनके छह महीना भी नहीं होगा इस सरकार की, बिहार में ऐसे जातीय संघर्ष शुरू हो जाएगा। अब कई ऐसे जातीय नेता जो अपने आप के तथाकथित नेता कहते हैं, अब इस जातीय संघर्ष में कूद पड़े हैं। क्या TEJASWI YADAV जी इस सवाल का आप जवाब दीजिएगा कि इसका जिम्मेदार कौन होगा? मुझे उम्मीद है कि जल्द से जल्द इस जातीय संघर्ष को रोका जाएगा और बिहार में अब आने वाले समय में कोई जातीय संघर्ष नहीं होगा, क्योंकि जातीय संघर्ष से सिर्फ एक समाज को नुकसान नहीं होता है, पूरे बिहार को नुकसान होता है। जो बिहार अब सोच रहा है कि आगे, अ, परवान चढ़े, जो बिहार सोच रहा है कि नई पीढ़ी अब बदल रहा है, जो जाति अब खत्म होगा, फिर के फिर उससे उसके मन में वो जातीय वाला बीज फिर से बोया जा रहा है। तो उम्मीद है कि इस जातीय संघर्ष को जल्द से जल्द खत्म किया जाएगा। जो ये वीडियो देख रहे हैं उनसे यही निवेदन है कि बिहार में जो जातीय संघर्ष हो रहा है उनको खत्म करने में अगर उनका कोई सहयोग है या योगदान दे सकते हैं तो कृपया दें, क्योंकि जातीय संघर्ष से हमारा ऐसे ही बिहार बदनाम हो चुका है। बिहार एक बार जूझ चुका है और वो बिहार जो बिहार था वो बिहार नहीं रह चुका है। अब हम और नहीं देखना चाहते वो जातीय संघर्ष, हम दोबारा फिर से बिहार में नहीं देखना चाहते, फिर से बिहार में दोबारा हम जंगल राज नहीं देखना चाहते हैं। तो सभी बिहारियों से यही निवेदन है कि जल्द से जल्द इस जातीय संघर्ष को खत्म करने में अपना जितना योगदान हो सकता है दे। बाकी आप देखते रहिए, मेरा नाम पंकज झा है, आप REBEL NEWS INDIA देख रहे हैं। वीडियो अच्छी लगे तो इसको शेयर जरूर कर दीजिएगा। मेरा मोटिव वीडियो बनाने का सिर्फ यही था कि बिहार में दोबारा कोई जातीय संघर्ष ना हो। धन्यवाद।
Thanks for watching REBEL NEWS INDIA. Stay tuned for more updates. Don't forget to like, share and subscribe.